नमस्ते दोस्तों, मैं संदीप चौरसिया farcow NGO भोपाल से आपका स्वागत करता हूँ। और दोस्तों, आप सभी को हैप्पी दिवाली। और दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं साइलेज को कैसे बनाएँ। एक छोटे किसान जो कि साइलेज नहीं खरीद सकते, वो साइलेज को कैसे बनाएँ, कैसे उसकी प्रिपरेशन करें और बहुत कम प्राइस में अपने फार्म पर ही बिना भाड़े के, बिना ट्रांसपोर्टिंग खर्चे के उसको कैसे मेंटेन करें, छोटी जगह में कैसे साइलेज को मैनेज करें। जिनके पास लगभग दो ढाई एकड़ ज़मीन है वो भी साइलेज बना सकते हैं, जो कि मैं आपको लाइव अभी दिखाऊंगा कि किस तरीके से हमने साइलेज बनाया है और वो सक्सेस हुआ है, कैसा निकला है, उसके बारे में आपको जानकारी देना चाहता हूं। क्योंकि दोस्तों साइलेज ख़रीदना महंगा है अपने आप में, सात रुपये से आठ रुपये किलो पड़ता है, जो कि बाइबल नहीं है मेरी नज़र में डेयरी इंडस्ट्रीज़ में। और साइलेज अगर मिल जाता है तो एनिमल में तो सुधार होता ही है, उनके दूध में क्वालिटी में भी सुधार होता है और काफ़ी कुछ उसकी वैल्यू है अपने आप में। तो इस कारण दोस्तों मैंने एक प्रैक्टिकल किया था अपने फार्म पे, एक एकड़ एरिए में मैंने भुट्टा मक्का लगाया था और लगभग एक समय के बाद नब्बे दिन के बाद उसकी हार्वेस्टिंग की दूधिया स्टेज में जब भुट्टे आते हैं। और दोस्तों हमने गोबर का खाद भी यूज़ किया उसमें, उसमें हमने किसी तरीके का कोई यूरिया और इस तरीके की चीज़ें यूज़ ना करते हुए अपने गोबर का खाद को ही रेगुलर यूज़ किया और दोस्तों बहुत अच्छा रिज़ल्ट मुझे मिला। और हमने बीज लिया था अच्छी क्वालिटी का, किसी कंपनी को प्रमोट नहीं करना चाहता इसलिए अच्छी क्वालिटी का बीज लीजिए, भले थोड़ा महंगा भी हो। दो भुट्टे उसमें आए अच्छी क्वालिटी के, अच्छे वजन के साथ, और हमने उसको हार्वेस्ट करके लगभग रक्षाबंधन के दिन, रक्षाबंधन के खास दिन पर हमने उसका साइलेज बनाया। दो दिन हमें टाइम लगा उसको बनाने में, चॉप करने में। और दोस्तों एक सिंपल सी चीज़, कोई खर्चा नहीं किया गया इसमें किसी तरीके का। तीन से चार हमने लेबर ली और कुछ काम हमने खुद भी अपने फार्म पर किया, जैसे हार्वेस्टिंग करना, मक्के के पेड़ को भुट्टे के साथ कटर मशीन में उसको काटा, सिंपल जो आप फार्मिंग में यूज़ करते हैं, चारा काटने की मशीन, कुट्टी मशीन जिसको हम बोलते हैं, तो उस सिंपल मशीन से हमने कटिंग की। कई लोग बोलेंगे इसका फ़ायदा होगा नुकसान होगा, मुझे नहीं मालूम, मैं साइंस अभी इसमें नहीं देख रहा हूँ, इसमें देख रहा हूँ कि हरे चारे की अवेलेबिलिटी हमारे पास हो गई। बस मैं इसी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए बात कर रहा हूँ और इसके लाइव रिजल्ट भी हम देखेंगे। दोस्तों मैंने 1000 केजी के एक टन के साइलेज के बैग खरीदे नागपुर से, और वहाँ से हमने बैग बुलाए, उसके साथ एक पॉलीथीन भी साथ में आई। कुछ बैग दोस्तों ऐसे थे जो वन टाइम ही यूज़ होंगे, लेकिन उसमें कुछ एक ही दो बैग ऐसे आए जो हम दो से तीन बार यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों एक वही खर्चा है, प्लस हार्वेस्टिंग करने का खर्चा है और कुछ लेबर का खर्चा। और दोस्तों हर टन में हमने एक से डेढ़ किलो गुड़ का पानी यूज़ किया है और गुड़ को घोला है एक, एक बाल्टी में, लगभग उसमें पंद्रह से बीस लीटर पानी था, उसमें एक किलो डेढ़ किलो लगभग गुड़ को घोल के बीच बीच में हमने गुड़ का छिड़काव करके साइलेज को लेबर की मदद से दबवाया था।
और अच्छे से उसकी पैकिंग की थी ताकि उसमें कोई हवा ना रहे। और दोस्तों उसके अंदर एक पॉलीथीन होती है साइलेज बैग के अंदर, उससे उसको बहुत अच्छे तरीके से हमने दबा के प्रेस करके उसको बाँध दिया और उसके बाद उसके साइलेज के बैग को भी अच्छे से बाँध के हमने लगभग, आप अंदाज़ा लगा लीजिए अभी दिवाली का दिन है और आज के दिन हमने लगभग पाँच, चार पाँच दिन पहले ही इसको खोला था। और ये देखिए आप सामने कि साइलेज किस तरीके का मिला हमको खोलने के बाद। थोड़ा सा ऊपर फंगस की परत आई क्योंकि ऊपर एयर रह जाती है, क्योंकि ह्यूमन से आप सोचेंगे कि 100 परसेंट दब जाए, प्रेस हो जाए तो नहीं होगा, लेकिन बहुत बड़ा लॉस नहीं है। कुछ एक या दो किलो साइलेज की फंगस की परत बनी, उसको हमने हटा दिया और उसके बाद दोस्तों एक बंडल लगभग मेरा <clears throat> खाली होने लगा है। आठ से नौ दिन एक बंडल चल रहा है मेरा। और ये देखिए आप कितने अच्छा साइलेज, अच्छी खुशबू के साथ और बिना मिलावट का साइलेज। दोस्तों मुझे लगा कि जो हम आठ से दस रुपये में भी साइलेज खरीदते हैं वो भी इस क्वालिटी का नहीं मिलेगा। तो दोस्तों आप लोग भी इस प्रोसेस को यूज कीजिए। सिंगल आप कुट्टी मशीन अच्छी क्वालिटी की, लोकल नहीं, अच्छी क्वालिटी की मशीन खरीद के रखिए और दो ढाई एकड़ का साइलेज आप बना सकते हैं अपने घर पर ही, अपने फार्म पर ही, जिससे कहीं ना कहीं अगर आप दो एकड़ में फार्मिंग करते हैं भुट्टे की, मक्के की, तो लगभग मेरे अंदाज से आपको 30 टन साइलेज मिल जाएगा, जो कि बहुत ही बड़ा बेनिफिट देगा मक्के के पेड़ से, भुट्टे के पेड़ से। और 30 टन साइलेज आप समझ सकते हैं आपके डेयरी के हिसाब से कितने महीने कितने दिन चलेगा। और लगभग इसकी कॉस्ट, लेबर, बैग और जो साइलेज हमने लगाया है उसमें यूज़ होने वाला बीज, थोड़ी सी लेबर कॉस्ट मिला जुला के लगभग साढ़े तीन रुपये से चार रुपये मैक्सिमम, मैक्सिमम की बात कर रहा हूँ, चार रुपये के अंदर ही अंदर पड़ेगा आपको। और रिजल्ट बहुत ही बेहतरीन आने वाले हैं। और चाहें अगर आपको चेक करना है कि हमारा साइलेज सही बना है, क्वालिटी सही है या नहीं है, तो दोस्तों आप इसको लैब टेस्ट भी करा के एक बार चेक कर सकते हैं कि आपका साइलेज वाकई में सही बना या नहीं। अदरवाइज़ हरे चारे के तौर पे तो आप यूज़ कर ही सकते हैं इसको। अगर कई लोग बोलेंगे कि मानकता के हिसाब से ठीक नहीं है, साइलेज नहीं है, तो एक हरा चारा तो दो से तीन महीने, चार महीने का आपके पास अवेलेबल रहेगा, जो भी, जो भी, जो कि एक बहुत ही राहत की बात है दोस्तों। और डेयरी बाइबल में हरे चारे का बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल होता है, जो आपको समझना ही पड़ेगा। और कोशिश कीजिए कि अगर दो ढाई एकड़ ज़मीन है तो डेढ़ डेढ़ एकड़ में <clears throat> या सवा सवा एकड़ में आप दो पार्ट में साइलेज लगा लीजिए, एक अभी लगा लीजिए, एक आने वाले समय के लिए। तो मुझे लगता है हरे चारे की प्रॉब्लम आप दो ढाई एकड़ में भी 20 से 25 एनिमल के लिए सॉल्व कर सकते हैं, जो कि बहुत ही फ़ायदेमंद है। दोस्तों इस ट्रिक को यूज़ कीजिए, ये एक सफलता का मंत्र आपको दे रहा हूँ। मैंने रिस्क लिया था, तीन महीने बाद मैंने अपना साइलेज खोला। आज ज़रूरत है, आज बरसिंग <clears throat> और सुपर नेपियर, सुपर नेपियर मेरे पास ख़त्म हो रहा है, बरसिंग आने में भी पंद्रह बीस दिन बाकी है। इस बीच में क्या करता, तो मेरा साइलेज मेरे काम आया। तो दोस्तों इसी तरीके से छोटी-छोटी चीज़ें सीखकर फार्मिंग कीजिए ताकि डेयरी को सफल बनाया जा सके कम खर्चे में। धन्यवाद दोस्तों, आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।